हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं theorem one का। तो theorem one में आप लोगों को क्या बोल रहा है, आप लोगों को मैं जो ये सेंटेंस में बोल रहा है मैं आप लोगों को उसको डिकोड करके बता देता हूँ। फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, मतलब कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स हो ए, ठीक है, विद रियल नंबर इंटायर्स, उसमें रियल नंबर एग्जिस्ट एग्जिट करते हो तभी ये एप्लीकेबल है। मतलब कि इमेजिनरी नंबर या फिर कॉम्प्लेक्स नंबर आता है तो ये जो फॉर्म मतलब ये जो फॉर्मूला है वो एप्लीकेबल नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसीलिए इसमें लिख दिया है with real number entires A plus A transpose matrix अगर होगा, ये वाला जो फॉर्मूला है वो तभी अप्लाई होगा जब ये दोनों फॉर्मूला अप्लाई होगा, तब उसको क्या कहेंगे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहेंगे। ओके, उसके बाद जब A minus A transpose matrix जब अप्लाई होगा तब उसको हम क्या कहेंगे, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है। यहां तक आप लोगों को समझ आ गया होगा, ठीक है। अब मैं इसको करके सॉल्व, अच्छे से सॉल्व करके दिखा देता हूं। देखो, अगर आप लोगों के पास कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है, मैं दो स्क्वायर मैट्रिक्स के ऊपर ले लेता हूं, ठीक है, ए चलो छोड़ो, ए बी सी डी, ठीक है, ये आप लोगों का स्क्वायर मैट्रिक्स हो गया टू टू का, ठीक है। आप लोग थ्री थ्री का, वन का या फिर फोर फोर का सो ऑन आप लोग ले सकते हो, सारे के लिए एक ही फॉर्मूला अप्लाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बी मैट्रिक्स लिया है, ठीक है। तो हमारा जो ये फॉर्मूला बोलता है, मतलब कि इस थ्योरम में क्या बोलता है, बी प्लस बी ट्रांसपोज होगा ना, तो इसको हम मतलब कि कोई भी ये कर दो तो पी मैट्रिक्स के, मतलब कि ये जो हमारा इस फॉर्मूले के हिसाब से होगा ना, उसको हम क्या कहेंगे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को यही बोल रखा है, ठीक है। उसके बाद B minus B transpose होगा तो उसे क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। मतलब कि समझ लो कोई एक चीज सीधी है तो उसको जब उल्टा करके देखेंगे, या फिर आप लोग इस सिंपल वर्ड में समझ सकते हो, six plus seven equal to कितना होगा, थर्टीन, और seven plus six equal to कितना होगा, थर्टीन। यहाँ पे आप लोगों को बात समझ आई। मैं इसको किसी भी फॉर्मेट में लिखूं, आप लोगों का फाइनल जो आंसर होने वाला है वो थर्टीन होने वाला है, ओके। उसके बाद अगर आप लोग स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स को देखो, ये आप लोग का सिमेट्रिक मैट्रिक्स का एग्जांपल मैंने दिया है, ठीक है। अब आप लोगों को मैं दे रहा हूं स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का एग्जांपल। आप लोग six minus seven same ही एग्जांपल ले लेता हूं, six minus seven equal to आप लोग देखो तो माइनस वन होगा, और seven minus six equal to देखो तो वन होगा। तो यहाँ पे जो आप लोग फाइनल रिजल्ट देख रहे हो वो आप लोगों का डिफर कर गया। क्यों डिफर कर गया? क्योंकि यहाँ पे माइनस वन है और यहाँ पे प्लस वन है, तो हमारा माइनस वन और प्लस वन दो डिफरेंट वैल्यू होते हैं ना। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोनों इक्वल वैल्यू है, मतलब थर्टीन प्लस का थर्टीन और प्लस का थर्टीन, यहाँ पे दोनों इक्वल वैल्यू है, बट यहाँ पे जो है हमारा डिफर कर गया, ठीक है। यहाँ से आप लोग आसानी से समझ गए होंगे, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स और इसको कहेंगे सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है। तो चलो फिर यही चीज आप लोगों का यहाँ पे दे रखा है, मतलब कि जो हमारा बी ट्रांसपोज अगर किया जाए, मतलब कि यहाँ पे आप लोग देखो मैंने बी मैट्रिक्स लिया था, ठीक है, उसी को मैं अगर ट्रांसपोज कर दूं तो मतलब P जो है हमारा, मैंने A plus B transpose को मैंने क्या लिया था, P लिया था ना, तो मैं P equal to B plus B transpose इसको मैंने लिया था, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट फॉर्मूला बन गया। और जो सेकंड फॉर्मूला था ये हमारा सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए है और ये हमारा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए है, ठीक है, B minus B transpose, ठीक है। अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन को लेके चलूं P equal to B plus B transpose और P का मैं ट्रांसपोज कर दूं तो यहां पे क्या आ जाएगा, one sorry B plus B transpose का ट्रांसपोज। ये हमारा कौन से बेसिक पे हुआ, आप लोग उस फॉर्मूले को देखो ना, A plus B equal to two होता है, ठीक है। तो हम इसको जब इस साइड स्क्वायर करेंगे, मतलब कि R H S right hand side में स्क्वायर करेंगे, मतलब कि इसको फोर बनाएंगे, तो इसको भी तो हमें पूरे को स्क्वायर करना पड़ेगा, होल स्क्वायर करना पड़ेगा। तो ये हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, two A square plus B square plus two A B equal to four, ये हमारा फॉर्मूला बन जाता है। उसी के बिहेव पे ये भी हमारा हुआ है, ठीक है। अब इसको हम रिसॉल्व करते हैं, तो इसको हम जब रिसॉल्व करेंगे तो हमारा P transpose की वैल्यू क्या आएगी, B के ऊपर आएगा, ठीक है, और फिर प्लस बी डैश के ऊपर आएगा। अब ये हमारा आ जाएगा, ठीक है, सिंपल फॉर्मेट में, ओके। उसके बाद B को जब मल्टीप्लाई करेंगे ट्रांसपोज से या फिर किसी भी चीज से, मतलब कि B को जब हम चेंज करेंगे ट्रांसपोज में तो ये आ जाएगा, सिंपल हमारा ट्रांसपोज आ जाएगा, ओके। उसके बाद जब B transpose है, मतलब कि आप लोग देखो यहाँ पे हमारा B है और यहाँ पे मैं आप लोगों को लिख देता हूँ B transpose की वैल्यू, ठीक है, ठीक है। ये आप लोगों की B value B matrix है और ये आप लोगों की B transpose matrix है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है देख सकते हो आप लोग, बी ट्रांसपोज की वैल्यू ये वाली हो जाएगी, ये वाली हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, मतलब कि ये ट्रांसपोज है, वापस ट्रांसपोज करोगे तो ये फिर से बी मैट्रिक्स ही तो बन जाएगा, तो वही चीज मैं यहां पे लिख देता हूं, ठीक है। तो मैंने फिर से बताया था कि मतलब ये वाला एग्जाम्पल आप लोग कैरी आउट करो कि सिक्स प्लस सेवन करो या फिर सेवन प्लस सिक्स करो, आप लोगों का जो फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा, थर्टीन आएगा। तो इसको मैं फिर से ये तो लिख ही सकता हूं, तो P dash equal to हमारे पास क्या आ गया, P आ गया ना। तो इसी को हम कहते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है, इसी को हम कहते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ओके, उसके बाद आप लोगों को सेम प्रोसेस आप लोगों के साथ स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में भी करना है, ठीक है। तो मैंने अगर इसको ट्रांसपोज करा तो ये भी तो हमारा ट्रांसपोज हो जाएगा, ठीक है, B minus B transpose का ट्रांसपोज, होल ट्रांसपोज है, तो इसको हमारा फिर B transpose हो जाएगा माइनस B transpose का ट्रांसपोज, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, B transpose minus B। तो यहाँ पे ये वाला आप लोग एग्जाम्पल कैरी आउट कर सकते हो कि six minus seven equal to minus one और seven minus six equal to plus one, ठीक है। तो यहाँ पे दो वैल्यू डिफरेंट आ गई थी ना, तो यहाँ पे आप लोगों का क्या आ जाने वाला है, माइनस का b minus B transpose और p transpose, तो p transpose की क्या वैल्यू आ जाएगी, माइनस p, तो यही आप लोगों का हो जाएगा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है। ये आप लोगों का स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का और था और ये आप लोगों का स्क्यू सॉरी सिमेट्रिक मैट्रिक्स था। I hope कि आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गया हो। अगर आप लोगों को फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है।